क्या हाल है साथियों, मैं विकास तोमर आपके अपने trustworthy channel collective study for success पे आप लोग का स्वागत करता हूँ। तीस अप्रैल का Current Affair हम लोग देखेंगे हिंदी इंग्लिश दोनों ही भाषा में। टेलीग्राम चैनल जो हमारा फ्री वाला है उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, यहाँ पे सारे आपको नोटिफिकेशंस मिल सकते हैं, आप ज्वाइन कर लीजिएगा। बाकी हमारे UPPSC और UPSC, UPSC का 2023 और UPPSC का भी 2023 के भी हमारे जो है पेड ग्रुप चालू होने आ रहे हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए nine six five zero three four seven two seven two पे आप हमसे बात कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम या फिर व्हाट्सएप पे मुझे मैसेज भी कर सकते हैं। ठीक, जो आज के 10 मोस्ट इंपॉर्टेंट Topics हैं जो कि prelims और मेंस एग्जामिनेशन में आ सकते हैं, UPSC, UPPSC, BPSC और स्टेट पीसी एग्जामिनेशन में, वो हैं ये सारे जिनको अब हम लोग देखेंगे विस्तार से। पहला जो टॉपिक है डिफेंस से संबंधित है, main air frame fatigue test. ठीक, तो मेन एयर फ्रेम किसका भाई साहब? हवाई जहाज का। ठीक, तो यहाँ पे देखिए एलसीए की बात हो रही है। एलसीए कौन? एलसीए तेजस, जिसको बनाया किसने? हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड ने। तो ये जो फ्रेम इसमें ये हो गया, विंग्स हो गया, टेल हो गई इसकी। तो जो ये मेन एयर फ्रेम है ये कितना ज़्यादा फटीग जो है आपका उसको मतलब, अ, सह सकता है। हवा में उड़ना है, घर्षण होता है, फ्रिक्शन होता है, कई सारी चीज़ें होती है, तापमान है, प्रेशर है, तो कितना उसको अच्छे से कर सकता है, तो उसी का जो है टेस्ट होना है। और टेस्ट भाई साहब इतना नहीं, बहुत टाइम लगता है यार इसमें, 8-9 साल लगते हैं पूरा टाइम, फिर जाके ये इंडक्ट होता है। तो हमारा मेन चीज़ ये है कि हमें इस, अ, मतलब एयरप्लेन की, अ, का साइंटिस्ट नहीं बनना है, बस ये समझना है competitive examination point of view से कि मेन एयर फ्रेम क्या होता है, फैटीग टेस्ट भाई साहब ये सह सकता है, कितना सह सकता है वो, और कौन इसको कर रहा है। ठीक, एच ए एल ने जो है चालू किया है इसको। और ग्राउंड टेस्ट सेंटर भाई साहब कौन सा होगा? Aircraft research and design centre Bengaluru. कई बार हम लोग इसको पढ़ चुके हैं, ए आर डी सी। 8 से 9 साल जो है ये होगा। और उसके बाद जो है एयर फ्रेम ये वाला M K one, L C A M K one में फुल सर्विस लाइफ के लिए चला जाएगा। ठीक, और इसी तरीके से एम के वन ए जो बन रहा है उसमें भी आपका यही वाला एयर फ्रेम लगेगा। ठीक, जॉइंटली जो है यहाँ पर शेड्यूल जो किया गया है main air frame fatigue test jointly होगा आपका एच ए एल और जो है साइंटिस्ट इसमें होंगे एरोनॉटिक्स नॉटिकल डेवलपमेंट एजेंसी के द्वारा भी। एंड कोऑर्डिनेशन सहयोग किसका होगा भाई साहब? Regional centre for military airworthiness R C M A CEMILAC. ठीक, तो ये चीज़ें बस जो इंस्टीट्यूशन कौन कौन इन्वॉल्व है, क्या चीज़ मेन चीज़ क्या है, ये याद रखिए। ये चीज़ें आपका, अ, उसमें पूछेगा, क्या कहते हैं, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। अगला टॉपिक जो है किसान भागीदारी प्राथमिकता हमारी, <clears throat> मतलब किसान का पार्टिसिपेशन जो है हमारी जो है वे-, मतलब प्राथमिकता है।
प्रायोरिटी है। तो अब प्रायोरिटी कर रहे हैं, बढ़िया बात है। आज़ादी का अमृत महोत्सव चल रहा है और मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर क्या चीज़ें हो रही है भाई साहब, ये किसान भागीदारी प्राथमिकता वाली ये सारी चीज़ें किस लिए, जो भारतीय गवर्नमेंट की स्कीम्स चल रही हैं उससे जो है किसानों को रूबरू कराना, जागरूक बनाना, ताकि वो किसान के लाभार्थी तो हैं लेकिन उनको कुछ पता ही नहीं कि भैया लाभ कैसे लेना है, तो क्या लाभ हो सकता है, कैसे अवेल करना है, इन सब के बारे में आपका ये CAMPAIGN चला है। CAMPAIGN है, समझ रहे हो? तो CAMPAIGN ज़्यादातर जो होती है वो जागरूकता के लिए होती है, अवेयरनेस के लिए होती है। कौन कौन इसमें जो है इन्वॉल्व है? मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर, ठीक, department of agriculture, research and education, education तो हो गए भाई, पढ़ाएंगे बताएंगे लोगों को। साथ ही साथ मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट भी इसमें पार्टिसिपेट करेगा, ठीक। फार्मर्स को जो है मशीनरी, फार्म मशीनरी के बारे में इसमें बताया जाएगा, ठीक। तो एक एफ एम टी टी आई होता है, फार्म मशीनरी ट्रेनिंग, जो प्रशिक्षण भी दिलाता है और टेस्टिंग भी होती है। भाई कुछ ट्रेनिंग दे रहा है मशीनरी के बारे में बताया तो टेस्ट भी करेगा, ठीक। और डिफरेंट लोकेशन पे जो है हमारे, मतलब india में अलग अलग जगह पे, वो जो है इसको यूज़ करते हुए फार्म फार्मर्स को फार्म मशीनरी के बारे में भी बताएंगे। और इसमें जो है वीमेंस की भी ट्रेनिंग होगी, ठीक, और ऑनलाइन वेबिनार्स भी होंगे। मिनिस्ट्री जो है फील्ड विजिट भी कराएगी भाई साहब। सनफ्लावर की जो खेती होती है जैसे अम्बाला में, फतेहगढ़ साहिब पंजाब में, ठीक है, उसी तरीके से सरसों खेती होती है जम्मू जम्मू कठुआ और जो है उधमपुर में, इन सब के यहाँ फील्ड विजिट भी होगी। फार्मर्स को बताया जाएगा भाई साहब ये स्कीम है वो स्कीम है। किसान किसान गोष्ठी, ये एक जो है प्रोग्राम होता है जिसमें जो कैश क्रॉप्स होती है, जैसे गन्ने की जो है खेती है, तो ये कैश क्रॉप्स है, मतलब कंजम्पशन के लिए नहीं, खाने फूड ग्रेन्स के लिए नहीं, कॉटन हो गया, तो ये आपका क्या है, ये सब कैश क्रॉप्स हैं। सीधे जो है फार्मर को उगाता है कि पैसे हमको मिल जाए खाने पीने के लिए, चावल गेहूँ ये सारी चीज़ें हैं। तो कल्टीवेशन ऑफ कैश क्रॉप्स को जो है आपका किसान किसान गोष्ठी जो प्रोग्राम है इसके जरिए फार्मर्स को अवेयर किया जाता है। तो किसान गोष्ठी पूछा है तो किससे संबंधित है? कल्टीवेशन ऑफ कैश क्रॉप्स, ठीक। इसके अलावा माइक्रोराइजोम, आप लोग पता है कि जो नाइट्रोजन होता है हमारे जो एटमॉस्फेयर सबसे ज़्यादा सेवेंटी परसेंट के आसपास जो है नाइट्रोजन होता है, लेकिन एटमॉस्फेयर से आपका जो है प्लांट की रूट्स में लाने के लिए एक बैक्टीरिया होता है माइक्रोराइजा करके, तो वो जो है एटमॉस्फेयर एयर से जो है इसको तोड़कर और फिर रूट्स में पहुंचाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें जो है माइक्रोराइजा या राइजोम जो है इसके लिए भी ट्रेनिंग दिलाई जाएगी, मतलब ये मतलब इसी का पार्ट है आपका किसान भागीदारी वाले का, जिसमें disease free planting material production होगा, जिंजर अदरक हो गया, हल्दी हो गई, इन सबके जो है इसकी प्रोडक्शन करने के लिए, ठीक। तो इसमें कौन मदद करेगा भाई साहब? Directorate of areca nut and spices development, Kerala agriculture university Thrissur में है। तो अच्छा ये बताओ कि ये जो अरिका नट है यानी कि सुपारी, तो क्या इसके लिए एमएसपी देता है भारतीय, मतलब भारतीय गवर्नमेंट की एमएसपी इसके लिए निकालती है? एक्चुअली ये क्वेश्चन UPSC ने पूछा था 2018 में, इसलिए पूछ रहा हूँ मैं, ठीक। तो बताइएगा।
अगला टॉपिक जो है वो है अनंग ताल, ठीक, इंडियन हिस्ट्री संबंधित। देखिए इस टॉपिक को बताने से पहले मैं डिस्क्लेमर देना चाहता हूँ कि इससे कोई भी रिलेशन अगर मेरे से होता है तो वो मतलब एक तरीके से बस एक कोइंसिडेंस हो सकता है। अभी क्या है कि अनंग ताल जो है यहाँ पर दिल्ली में मेहरौली में है, ठीक, वहाँ पे मिनी लेक है ये। तो यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर गए और उन्होंने वहाँ पर जाकर अनंग ताल जिसको कि क्रिएट किया था महाराजा अनंगपाल तोमर जी ने, तो उन्होंने एक हज़ार बावन ए डी में इसको जो है फाउंड किया था। जब दिल्ली की स्थापना करी थी उन्होंने तब इस ये वाला जो है मिनी लेक भी बनाया था, ठीक, इसको अनंग ताल भी बोलते हैं। तो एक तरीके से ये भी कहा जाता है कि अनंग ताल जो है ये इस चीज़ का प्रतीक है कि तोमर राजपूतों ने जो है, तोमर राजाओं ने जो दिल्ली की मतलब ज्योग्राफिकल सिग्निफिकेंस देखी कि पूरे जो है, अब तब तो india पूरा सब कॉन्टिनेंट था ना, पाकिस्तान बांग्लादेश सब तो भारत में ही था, ठीक, तो तब भी मतलब बीच की लोकेशन कि सब जगह मतलब पहुंच सके। उस समय ये तो था नहीं फ़ोन उठाया और पूछा हाँ भैया क्या चल रहा है, तो मतलब फिर भी पहुंच सके तो बीच में आए। तो उस समय इस ज्योग्राफिकल सिग्निफिकेंस को पहचानते हुए अनंगपाल तोमर जी ने जो है इसको दिल्ली को फाउंड किया था। ये एन सी ई आर टीज़ में भी दे रखा है, ठीक। एक हज़ार बावन में <clears throat> जो ये ताल बनाया था ये इस चीज़ का प्रतीक भी है कि दिल्ली की स्थापना तोमर राजपूत जो ये महाराजा थे उन्होंने किया, अनंगपाल तोमर, ठीक। और उन्होंने तुरंत अभी मिनिस्ट्री ऑफ कल्चर जो है उन्होंने बोला है कि नेशनल मॉन्यूमेंट हम इसको घोषित कर रहे हैं, और जो है ये मिलेनियम ओल्ड अनंग ताल जो है ये दिल्ली की जो शुरुआत है उसको दिखलाता है। और अनंग ताल जो है ये स्ट्रॉन्ग राजस्थान कनेक्शन भी थे। एक्चुअली जो पृथ्वीराज चौहान आपने नाम सुना होगा, उनके नाना थे महाराजा अनंगपाल जी, ठीक है, तो उनके नाना थे। और whose fort Rai Pithora is on the list of A S I, archaeological survey of India, ठीक। तो ये चीज़ें भी अनंगपाल टू जिनको अनंगपाल तोमर भी बोला जाता है, ये तोमर राजपूत डायनेस्टी के जो है रूलर थे। इन्होंने दिल्ली को जो है स्टेब्लिश किया था, आबाद किया था ग्यारहवीं शताब्दी में, ठीक। देखिए ये ताल में गए हुए हैं, उन्होंने तुरंत ये भी आदेश दिया कि भैया साफ सफाई कराओ, है ना, ये चीज़ है, हो सकता है अगली बार आके नहाए इसमें। अगली जो टॉपिक, अगला टॉपिक है वो है जनरल स्टडीज पेपर थ्री इकोनॉमी संबंधित Unemployment, बेरोजगारी। अब देखो एक संस्था है centre for monitoring Indian economy, ठीक, तो इसने डेटा निकाला है कि भारत में लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या चल रहा है, ठीक है, एल एफ पी आर। तो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट क्या है ये पहले आपको समझा देता हूँ। तो मान लीजिए देश में सौ लोग हैं, सौ लोगों में, ठीक है, जितने लोग पंद्रह साल से ज़्यादा उम्र के हैं और जो है एक आपका एम्प्लॉयमेंट, ठीक, जॉब करने लायक हैं, यानी कोई डिग्री उग्री है, ठीक, कोई प्रशिक्षण, कोई सर्टिफिकेशन है और जॉब करना चाहते हैं, दोनों चीज़ें समझना, ठीक, तो वो सारे ठीक है ना, वो सारे जो है आपका लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन में आएंगे। ठीक, अब फिर से सुनो, 100 लोगों में से जितने लोग 15 साल से ऊपर हैं, जॉब करने लायक हैं, जॉब मांग रहे हैं, ठीक, अब उसमें जॉब जिनको मिल गई है और जॉब जिनको नहीं मिली, दोनों को मिलाकर लेबर फोर्स होता है, यानी कि एम्प्लॉयड और अनएम्प्लॉयड दोनों ही हैं, लेकिन दोनों में एक कॉमन चीज़ ये है कि दोनों ही जॉब की डिमांड कर रहे हैं। ठीक, तो ये टोटल क्या होता है, labour force party, labour force इसको बोला जाता है। ठीक, ये डेफिनेशन दिमाग बैठी कि नहीं बैठी? बाकी जो लोग नहीं भाई जो है 15 साल के ऊपर भी हैं लेकिन जॉब की डिमांड नहीं कर रहे हैं, वो भी लेबर फोर्स में नहीं आएंगे, और 15 साल के नीचे जो है वो तो है ही नहीं लेबर फोर्स में। बात समझ में आई? तो भारत में जो ये आंकड़ा है ये आपका 40% हो गया है। ठीक, और मतलब पहले जो है 2016 में देखा है तो 47 लोग जॉब मांग रहे थे, अब खाली 40 लोग ही जॉब मांग रहे हैं। तो मतलब एक तरीके से देखा जाए तो जॉब मांगने वाले उसमें से दोनों ही हैं, जॉब जो कर रहे हैं और जो अनएम्प्लॉयड है दोनों ही हैं। तो एक तरीके से देखा जाए तो लोग जो है जॉब करना नहीं चाहते। तो अब इसके, इससे ये भी कहा जाता है कि कहा जा सकता है कि लोग जो है जॉब देना चाह रहे हैं, सेल्फ एम्प्लॉयमेंट की तरफ बढ़ रहे हैं, ठीक है, उद्यमिता की ओर बढ़ रहे हैं, एंटरप्रेन्योरशिप की तरफ बढ़ रहे हैं, ये भी कहा सकता है। या फिर ये भी कह सकते हैं कि भाई साहब लोग जो है और कुछ study करना चाह रहे हैं अभी, और मतलब जॉब मार्केट में कुछ और सीखना चाह रहे हैं, ठीक है ना, मार्केट में घुस ही नहीं रहे जॉब मार्केट में। या फिर ये कह सकते हैं कि जब आप मान लो बेरोजगारी को नहीं कम कर पा रहे हो तो बेरोजगारी वाला जो हिस्सा है उन्हीं को कम कर दो, समझ रहे हो? तो क्योंकि इसमें दोनों ही लोग हैं ना, तो 47 से 40 हो गया, तो ये 7% घटा हो सकता है, बेरोजगार जो मांग रहे थे उनको जोड़ा ही नहीं गया, तो बेरोजगारी वैसे ही कम हो गई। तो कई सारी चीज़ें हैं, समझने की ज़रूरत है। ठीक, तो यहाँ पर सारी चीज़ें मैंने आपको ये बता दी है, सारा टॉपिक। इसमें देखिए जो भी हैं जो एम्प्लॉयड हैं, वो भी हैं जो अनएम्प्लॉयड हैं लेकिन जॉब ढूंढ रहे हैं। तो कैटेगरी 2 जो होता है वो Unemployment रेट को दिखलाता है। ठीक, ये centre for monitoring and Indian monitoring for Indian centre for monitoring Indian economy जो है, ये एक बताइए क्या प्राइवेट संस्था है कि गवर्नमेंट की संस्था है, ये कमेंट करके बताइएगा। और ये देखिए labour force participation and employment rates, ठीक, तो ये देखिए धीरे धीरे कट जो है कम होता जा रहा है। तो इसमें ब्लू लाइन तो आपकी जो ब्लू डार्क ब्लू है ये लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन है, और जो आपका एम्प्लॉयमेंट रेट है वो ये है। ठीक, तो देखिए यहाँ पे ज़्यादा था, 5% का गैप तकरीबन, यहाँ पे सिर्फ तीन, तीन से भी कम परसेंट का, 3% बिल्कुल एग्जैक्टली गैप रह गया है। ठीक, Unemployment रेट देखिए ये दिखा रहा है, ऐसे ऐसे बढ़ रहा है, तो ये है जिगजैग उसमें मोड में। अगला टॉपिक है वर्ल्ड मिलिट्री एक्सपेंडिचर। देखो पूरी दुनिया में अभी पैंडेमिक आया, कोविड आया, लेकिन मिलिट्री एक्सपेंडिचर बढ़ रहा है, ठीक है, ये समझ लो, और बढ़ रहा है, आप देख ही रहे हो, यूक्रेन जो है ज़्यादा नहीं करता था तो उसके ऊपर रशिया जो है हावी हो रहा है, ठीक। तो इसीलिए लोग करना है। तो सिपरी एक संस्था है, Stockholm International Peace Research Institute. Stockholm जो है स्वीडन की कैपिटल है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसने बताया कि 2021 में अगर देखा जाए तो दुनिया का मिलिट्री एक्सपेंडिचर यानी कि सैन्य जो उपकरण है उस पर जो व्यय किया जाता है, एक्सपेंडिचर किया जाता है, वो 0.7% बढ़ा है रियल टर्म्स में, मतलब कि इन्फ्लेशन को, मुद्रास्फीति को अगर मतलब उसमें नेट निकाल कर, ठीक। पांच सबसे ज़्यादा जो है मिलिट्री स्पेंडिंग करने वाले देश दुनिया में कौन से हैं? वो है यूएसए, ध्यान समझना, चाइना, ठीक, फिर india है, फिर यूके है और फिर रशिया है। 1 2 3 4 5, इसमें से ये दोनों जो हैं आपके बावन प्रतिशत पूरी दुनिया में जो सैन्य पे खर्चा होता है पूरी दुनिया का, ये जो है दोनों अकेले बावन प्रतिशत करते हैं और ये पांचों मिलकर जो है बासठ प्रतिशत करते हैं, ये ध्यान रखना, ठीक। तो मतलब बाकी जो तीन है वो भी दस ही परसेंट में है और फिर जो है बाकी बचे जो है आपके अड़तीस प्रतिशत जो है पूरी दुनिया का जो है सैनिक पे खर्चा है, ठीक। तो याद रहेगा ये। तो ये सारी चीज़ें हैं। और india की स्पेंडिंग कितनी भाई साहब? छिहत्तर दशमलव छः बिलियन डॉलर है, तीसरे नंबर पे है और ये बड़ी है 2020 से 0.9 परसेंट, दो हज़ार बारह से तैंतीस परसेंट बड़ी है। आपका चाइना जो है आपका ये, ये भी मतलब 200 के ऊपर बिलियन खर्चा करता है, 2012 से इसका भी काफ़ी ज़्यादा सैन्य पे खर्चा बढ़ा है, ठीक, दो सौ तिरानवे बिलियन डॉलर करता है। तो देखो यहाँ पर ये दे रखा है आपका कि global spending top dollar two trillion for its, मतलब दो ट्रिलियन डॉलर जो है पूरी दुनिया में सैन्य पे खर्चा हो रहा है। ये भी एक चीज़ समझना जरूरी है। भारत की जो इकोनॉमी वो करीबन तीन ट्रिलियन की है, तो मतलब भारत की इकोनॉमी के से कुछ कम जो है पूरी दुनिया में खाली जो है गोला बारूद और इन सब पे ही खर्चा हो रहा है, ठीक। तो ये चीज़ें यहाँ पर बताई सिपरी ने। स्टॉकहोम क्या था full form? Stockholm International Peace Research Institute. Next topic है कि MSME sustainable certification scheme, Z. Z का फुल फॉर्म समझ लो, जेड का फुल फॉर्म है जीरो इफेक्ट जीरो डिफेक्ट, ठीक। So zero defect zero effect ऐसे भी करके याद कर सकते हो आप इसे। तो इसमें ये समझना जरूरी है कि जो <clears throat> जो भी <coughs> सॉरी एमएसएमई लोग बना रहे हैं, ठीक, तो उसमें कोई डिफेक्ट ना हो ये तो अच्छी बात है, लेकिन जीरो इफेक्ट मतलब कोई प्रभाव नहीं है। हाँ, तो प्रभाव नहीं है पर्यावरण पे, तो एक तरीके से एनवायरनमेंट फ्रेंडली भी बने, एफिशिएंसी अच्छी रहे, ठीक, तो उस पर भी जोर दिया जा रहा है। अब ये जो है जो सर्टिफिकेशन स्कीम चालू करी गई स्कीम है, तो गवर्नमेंट का कुछ इसमें सपोर्ट होगा, जो लोग इसमें अच्छा कार्य करेंगे जिनको जेड वाला सर्टिफिकेशन मिलेगा तो उनको कुछ कुछ चीज़ें जो है फैसिलिटेट किया जाएगा, बेनिफिट मिलेगा। वो क्या है भाई साहब, बेनिफिट मिलेगा जैसे कि माइक्रो एंटरप्राइज है कोई, तो उसको 80% तक जो है जेड सर्टिफिकेशन कर लिया तो सब्सिडी दिया जाएगा, ठीक। स्मॉल को 60% तक, मीडियम को 50% तक। कुछ साल पहले इकोनॉमिक सर्वे में ये चीज़ आई थी कि इस तरीके के बेनिफिट जो है छोटे रहने पर ही ज़्यादा मिलते हैं, इसीलिए जो है हमारे यहाँ जो इंडस्ट्रीज़ हैं वो ड्वार्फिज्म की जो है बीमार मतलब से ग्रसित है, यानी कि वो बौने ही बना रहना चाहते हैं ताकि उनको ज़्यादा फ़ायदा मिलता रहे। तो इससे क्या होता है, इकोनॉमी ऑफ स्केल जो है नहीं हो पाता। इकोनॉमी ऑफ स्केल क्या है कि मान लीजिए कैपेसिटी, मतलब मान लीजिए आप, आप घर में आए, सामान लेके आए, ठीक ठीक, मतलब कुछ एक लोग के लिए खाने से आप समझते हो ना कि एक लोग के लिए खाना लगाओ बनाओगे, ठीक, और वहीं अगर पांच लोग के लिए खाना बनाओगे तो थोड़े से इंग्रेडिएंट ज़्यादा मिलेंगे लेकिन आउटपुट ज़्यादा अच्छा होगा। तो इनपुट जो है लगभग सेम रहता है लेकिन आउटपुट बढ़ जाता है, इसको इकोनॉमिक ऑफ स्केल बोलते हैं। लेकिन जब छोटे ही बने रहोगे, छोटे लेवल पे काम करोगे तो इससे क्या होता है, एफिशिएंसी आउटपुट जो है घटा जाता है। अब इस तरीके की स्कीम अभी भी चलाई जा रही है। अब एमएसएमई जो है भारत में बहुत बड़ा जीडीपी का हिस्सा है एमएसएमई। एमएसएमई जो है एक्सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा करती है और एमएसएमई एक वोट बैंक भी बहुत तगड़ा, तो इस तरीके की चीज़ें दी जा रही हैं उनको। लेकिन चलो ठीक है, बट इसको जो है बढ़ावा ये देना चाहिए कि आप अपने आप को बड़ा करो, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज लगाओ, बड़ी बड़ी वो करो, ताकि जो इकोनॉमी ऑफ स्केल मिल सके। धीरे धीरे होगा ये चीज़, ये नहीं है कि एकदम ही हो जाए, लेकिन धीरे धीरे। साथ ही साथ इसमें 10% की एक्स्ट्रा सब्सिडी मिलेगी एडिशनल, अगर कोई वीमेन एमएसएमई की ओनर है, एससी एसटी एंटरप्रेन्योर है, ठीक है, और एमएसएमई कोई नॉर्थ ईस्टर्न रीजन है, हिमालयन रीजन में है, आपका नक्सल रीजन में है, आइलैंड टेरिटरी में है, तो वहाँ पर, या फिर एस्पिरेशनल आकांक्षी डिस्ट्रिक्ट का है तो वहाँ पर भी 10% की जो है एडिशनल सब्सिडी मिलेगी। वही और एडिशनल 5% सब्सिडी मिलेगी अगर एमएसएमई स्फूर्ति, इसका फुल फॉर्म बताइए किससे संबंधित है, स्कीम का हिस्सा है, और या फिर एमएसएमई एमएसई मध्यम नहीं है, इसमें क्लस्टर डेवलपमेंट प्रोग्राम का भी हिस्सा है। ये हम लोगों ने पढ़ रखा है एमएसई सीडीपी के बारे में अपने करंट अफेयर में, ठीक। इसके अलावा जो है जो लोग भी ज्वाइन करेंगे तो उनको ज्वाइन करने पर रिवॉर्ड दिया जाएगा, दस हज़ार रुपया तुरंत जेब में डाले जाएंगे। साथ ही साथ जो है कंसल्टेंसी परामर्श का सपोर्ट होगा, एमएसएमई जेड सर्टिफिकेशन कैसे मिले, कैसे आप जो है zero defect zero effect solution की तरफ बढ़े, उसके लिए भी 5 लाख रुपया दिया जाएगा। खूब पैसा डाला जा रहा है, बहुत बढ़िया बात है, ठीक। तो अब मतलब एक तरीके से सर्टिफिकेशन की होड़ हो जाएगी। और ऐसा देखा गया है कि जब सर्टिफिकेशन की होड़ होती है ना, तो लोग 5 लाख रुपया पाने के लिए हो सकता है कि 2 लाख रुपए से सेटिंग भी कर लें, ऐसा देखा गया है, ठीक। अब इसको कितना पार ज़्यादा पारदर्शी बनाया जा सके, कितना ज़्यादा वो किया जा सके, तो वो ज़्यादा अच्छी चीज़ है, ठीक। जितना ज़्यादा टेक्नोलॉजी का उपयोग किया जाए। मान लो यही है कि 5 लाख रुपए दिए जा रहे हैं तो उन्होंने सेटिंग कर ली, जो गवर्नमेंट वाला भी उसने भी कहते हाँ ठीक 1 लाख रुपए हमको दो, तुमको सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक। बाकी भी आगे कोई इंस्पेक्शन नहीं होगा। तो ये सारी चीज़ें देखना चाहिए, इन सबको भी इंश्योर करना चाहिए।
ठीक, हालांकि सबसे अच्छी बात यह है कि ओवरऑल जो स्कीमें हम देख रहे हैं उसमें इम्प्लीमेंटेशन ग्राउंड लेवल पे हो, इस पे जोर दिया जा रहा है। अगला टॉपिक है आज़ादी से अंत्योदय तक। ठीक, अंत्योदय आप लोग को पता है, अंत्योदय मतलब होता है कि आपका पुअरेस्ट ऑफ द पुअर। ठीक, पुअरेस्ट ऑफ द पुअर क्या चीज़ है, मतलब इसमें आपका ये होगा कि जो union minister of rural development है एंड पंचायती राज, उन्होंने ये अभी लॉन्च किया आज़ादी से अंत्योदय तक। ये नब्बे दिन का CAMPAIGN है। ठीक, पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट में है, अट्ठाईस स्टेट और यूनियन टेरिटरीज में, जहां पर बेनिफिशरी को जो है स्कीम सेंट्रल नाइन, नौ सेंट्रल मिनिस्ट्री हैं, ठीक, उनकी स्कीम से जो है अवगत कराया जाएगा, उनको वहां पर स्कीम के बेनिफिट दिलवाने की कोशिश की जाएगी। नब्बे दिन का एक CAMPAIGN है। CAMPAIGN होगा तो क्या मतलब है, अवेयरनेस फैलानी है। ठीक, नौ केंद्रीय जो मिनिस्ट्री है जो उनकी स्कीम है, भाई साहब लोगों को नहीं पता चल रहा है तो उसको मिले। ये पता नहीं क्या बीच में बवाल हो रहा है इसमें ये बार बार। ठीक है, तो ये चीज़ें celebrating the spirit of the long आज़ादी का अमृत महोत्सव। तो अब इसमें क्या है कि आइडेंटिफाइड डिस्ट्रिक्ट जो है इसमें निन्यानवे फ्रीडम फाइटर के बर्थ प्लेस के हिसाब से जो है किया गया है। तो पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट इसमें ढूंढे गए हैं, उसमें निन्यानवे फ्रीडम फाइटर्स जो है वहाँ से उनकी बर्थ प्लेस रही है। उनके अल्टीमेट सेक्रीफाइस को जो है पूरे नेशन में दुनिया को पता पता चले कि उन्होंने किस तरीके से india स्ट्रगल फॉर इंडिपेंडेंस में अपना योगदान दिया है। ठीक, सत्रह इसमें स्कीम होंगी, नौ केंद्रीय मंत्री मंत्रालय हैं, सत्रह स्कीम्स हैं। इसमें डायरेक्ट असिस्टेंस बेनिफिशियरी को दिया जाएगा और इसमें जो सबसे आखिरी में जो मतलब व्यक्ति है, लाभार्थी है, उस पर फोकस किया जाएगा। तभी आज़ादी से अंत्योदय लिखा गया है, पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, जो ग्रामीण क्षेत्रों में। पचहत्तर डिस्ट्रिक्ट है, मार्जिनली अभी लैगिंग बिहाइंड है डेवलपमेंट पैरामीटर्स में, उनको शॉर्टलिस्ट किया गया MPCE monthly per capita indicators और सोशियो इकोनॉमिक कास्ट सेंसस के अंतर्गत। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक है जनरल स्टडीज पेपर टू, पॉलिटिकल गवर्नेंस education. देखो नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, आप लोग पता है कि नेशनल education पॉलिसी दो हज़ार बीस जो आई है उसके अंतर्गत जो है कई सारी चीज़ें जो है करनी है हमें। तो अभी यहाँ पे एक मैंडेट डॉक्यूमेंट education मिनिस्टर ने अभी लॉन्च किया है ऑफ की नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क। अब करिकुलम है, इसमें कैसे स्कूल में पढ़ाई होगी, चार चार क्षेत्र होते हैं, समझना मेरी बात, चार क्षेत्र होते हैं कि आपके कैसे स्कूलों में पढ़ाई होगी, कैसे early childhood care and education, जो आंगनवाड़ी जो होते हैं ना प्री education, उसमें नए बिल्कुल जो है बच्चे, छोटे बच्चे जो है उनके देखभाल, उनकी शिक्षा के लिए, तो उसके लिए क्या फ्रेमवर्क होगा, कैसे पढ़ाई की जाएगी, कौन सी बुक्स होंगी, क्या चीज़ें होंगी। ठीक, टीचर की education भी है, साथ ही साथ एडल्ट education भी है। एडल्ट education है मतलब वो वाली education नहीं जो आप समझ रहे हो, एडल्ट मतलब जो वयस्क हो गए लेकिन पढ़ना चाहते हैं उनके लिए भी education भी है। ठीक, बाकी हाँ ठीक है, तो इसमें फोर एरियाज जो पे नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क जो लाना है उस पर मैंडेट डॉक्यूमेंट अभी लॉन्च किया गया कि भैया ये चारों क्षेत्रों में कैसे करिकुलम रहेगा इसके बारे में बताया गया। काफ़ी सलाह मशवरा करके ये फ्रेमवर्क बनाया गया है, यही सब चीज़ें इसमें बताई गई हैं। ठीक, तीन इसमें कैटेगरी होंगी, करिकुलम क्या रहेगा, पेडागॉगी यानी कि कैसे पढ़ाया जाता है, शिक्षा शास्त्र बोलते हैं, और नेशनल education पॉलिसी में जो भी सिस्टमिक चेंज हुए उन पर फोकस किया जाएगा। साथ ही साथ मैंडेट डॉक्यूमेंट जो है, बेसिक प्रिंसिपल, सब कुछ मतलब नेशनल education पॉलिसी के अंतर्गत जो है इसको ढालने की बात की जाएगी और काफ़ी सलाह मशवरा करके बनाया गया है, वही सारी चीज़ें हैं। अगला टॉपिक है general studies paper social issue संबंधित आदि ग्राम। आदि ग्राम जो है तो इससे ये मत समझ लेना वहाँ पे आंकलन लगाना, क्योंकि एक ऑप्शन जरूर देगा कि आदिवासियों का जो है विलेज है, तो ऐसा नहीं है। आदि ग्राम्स का फुल फॉर्म है आदिवासी ग्रांट्स मैनेजमेंट सिस्टम। ठीक, आदिवासी ग्रांट्स मैनेजमेंट सिस्टम। तो अभी मिनिस्ट्री ऑफ मोटा ने, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने आपका ऑर्गेनाइज किया दो दिन का वर्कशॉप झारखंड में आदि ग्राम्स के ऊपर सत्ताईस अट्ठाईस अप्रैल में। इसका क्या है, ये एक वेबसाइट है, इसे एक सेंट्रल डेटाबेस है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स का, स्टेट ट्राइबल डेवलपमेंट वेलफेयर डिपार्टमेंट का, जिसमें वो जाकर वेबसाइट पे जाके देख सकते हैं कि कैसे क्या हो रहा है। ठीक है, क्या हो रहा है ये नहीं समझ में आ रहा है यहाँ पर, खैर तो इसमें ये देख सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, ट्रैक कर सकते हैं, एनालाइज कर सकते हैं up to date scheme wise physical and financial information. ठीक, जो भी स्कीम है इसमें भी देखो वही चीज़ है इंप्लीमेंटेशन पर कि क्या स्कीम कैसे हो रही है, क्या कितनी इंप्लीमेंट हो गई, क्या प्रोग्रेस चल रहा है, क्या इसमें दिक्कतें आ रही हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर आपको इस पोर्टल पर मिल जाती है। इसको बोलते हैं आदि ग्राम। ठीक, ट्राइबल विलेजेस नहीं है। इस पोर्टल पे इस कई सारी जो स्कीम है मोटा की यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स की, वो कौन कौन सी जो ग्रांट अनुदान आर्टिकल नंबर दो सौ पचहत्तर सब क्लॉज एक के अंतर्गत दिया जाता है, और ट्राइबल सब स्कीम के अंतर्गत जो स्पेशल सेंट्रल असिस्टेंस है उसके बारे में, पर्टिकुलरली वनरेबल ट्राइबल ग्रुप्स जो हैं उनके बारे में। ठीक, institutional support for development and marketing of tribal produce, आप लोगों ने सुना होगा, पढ़ा होगा, मैंने बताया, पढ़ाया भी है कि ट्राइफेड जो है आपका ये ट्राइबल की वाली जो चीज़ें हैं इनको बेचने में मदद कर रहा है। ट्राइब्स india करके एक, एक मार्केट प्लेस भी बनाई गई है, और, और marketing of minor forest produce, ठीक है ना, जो माइनर फॉरेस्ट प्रोड्यूस होते हैं जैसे तेंदू लीव्स हो गई और भी चीज़ें हैं, तो वो सारी चीज़ें उसको मिनिमम सपोर्ट प्राइस उस पर होना चाहिए, डेवलपमेंट ऑफ वैल्यू चेन होना चाहिए। ठीक, तो ये सारी चीज़ें भी इसके अंतर्गत रखी हैं। वंदन स्कीम बताइए क्या है, आपको फिर इससे और ज़्यादा समझ में आएगा। ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव, वैश्विक सुरक्षा पहल। अब देखो ऐसा है, कि दुनिया में चाइना जो है ये कह रहा है कि बहुत ज़्यादा खतरा है, ये क्यों हो रहा है? सही <clears throat> वैसे आवाज़ आवाज़ तो साफ आ रही है ना। देखिए वो ये कह रहे हैं आपके चाइना जी कि ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव हम एक ऐसा बनाना चाहते हैं जो दुनिया में एक तरफावाद, आधिपत्यवाद, हेजेमनिज्म, पावर पॉलिटिक्स, ब्लॉक कन्फ्रंटेशन, मतलब कि एक ब्लॉक बना लेते हैं नाटो जैसा, क्वाड जैसा, ऑकस जैसा, ठीक, ऑकस के बारे में भी क्वेश्चन भी आया था, और फिर दूसरों को डराते हैं। तो इसके खिलाफ और एक सौहार्दपूर्ण, ठीक है ना, सबकी ओपन जो है, सबकी बात सुनी जाए, इस तरीके का हम सिक्योरिटी इनिशिएटिव बनाना चाहते हैं, इसका नाम है ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव। चाइना इसको जो है बढ़ावा देना चाहता है, लोग से जो है वो कर रहा है कि भैया लोग आके इसमें जुड़े, ठीक। और ये एशियन सिक्योरिटी एक इनिशिएटिव होगा, ठीक है। तो तुम भैया चाइना कौन हुए, तुम एशिया का पूरे बोलने वाले, ठीक। तो ऐसे india घर में कोई लॉन्च करे और बोले कि ये एशियन सिक्योरिटी इनिशिएटिव है, और या फिर तुम मतलब कैसे कर रहे हो, तो वही चीज़ इन्होंने यहाँ पे बोली है कि उसी तरीके का ये कुछ ग्लोबल सिक्योरिटी इनिशिएटिव लाना चाहते हैं, क्योंकि ये नए कोल्ड वॉर से बचाना चाहते हैं दुनिया को, रूल्स के आधार पर <clears throat> दुनिया में गुंडे करने वाले सा, साफ यूएसए और इनके खिलाफ जो है एक तरीके से बोल रहा है, वेस्टर्न जो प्रतिबंध है उनके खिलाफ एक तरीके से बोलना चाह रहा है, ठीक। तो वहाँ पे जो है हर साल चाइना में एक बाओ फोरम होता है चाइना में, ठीक। वहाँ पे प्रेसिडेंट आते हैं और फिर वो कई सारी जो चीज़ें हैं उस पर कुछ बातचीत करते हैं चाइना से, मतलब चाइना के लोगों से, तो उसमें इन्होंने ये चीज़ बोली है, ठीक। तो india में इस तरीके कुछ नहीं होता है, खैर, तो ये वाली चीज़ें हैं। और इसमें इन्होंने नाटो, एशियन नाटो जो को बोला है कि भैया ये जो क्वाड बनाया जा रहा है जी, ठीक, जो ऑकस बनाया जा रहा है, ये वैसे ही है जैसे फाइव आईज है। अब देखो ये नए इंटेलिजेंस अलायंस की बात यहाँ पे हो रही है, फाइव आईज हो सकता है अलग से क्वेश्चन बन जाए। फाइव आईज इंटेलिजेंस अलायंस है किस किस कंट्रीज के बीच में? Australia, New Zealand, Canada, USA और यूके, ठीक। ये इंपॉर्टेंट है, मैंने कहीं नहीं पढ़ा था, ये पहली बार पढ़ा है, तो हो सकता है पूछ ले वहाँ पर, नया है इसलिए, ठीक। तो ऑकस और क्वाड इन सबको लेकर जो है ये कह रहे हैं कि एक एशियन नाटो बना रहा है ये, ठीक। तो ये चीज़ नहीं होनी चाहिए। और हालांकि क्वाड ने ये बोला है कि हम तो भैया कोई मिलिट्री अलायंस है ही नहीं, हम तो वैक्सीन और टेक्नोलॉजी का कोऑपरेशन करना चाह रहे हैं। <laughs> तो ये सारी चीज़ें हैं, ठीक। तो यहीं पे आज का सेशन हमारा खत्म होता है। अगर आप लोग पसंद आए तो प्लीज़ लाइक बटन तोड़िए, ज़्यादा से ज़्यादा लोग, लोगों को जुड़िए, शेयर सब्सक्राइब जरूर करिए और कमेंट जरूर करिएगा जो भी मैंने क्वेश्चंस पूछे। हमारे जो पेड ग्रुप चल रहे हैं UPPSC, UPSC 2022 के लिए और 2023 के लिए भी जो लोग जुड़ना चाहते हैं वो हमें Contact कर सकते हैं। UPSC और UPPSC हमारा मेन फोकस है। Nine six five zero three four seven two seven two. चलिए कल फिर से मुलाकात होगी सुबह छः बजे, तब तक के लिए आप लोगों से लेते हैं अलविदा। जय हिंद, जय Bharat, all the very best, Vande Vande Mataram.